अगर आप ये स्टेप लेते हो तो 110% जिसका नो रिकॉर्ड फाउंड आ रहा है admit card, dummy admit card, उसका रिकॉर्ड फाउंड हो जाएगा। साथ में उनको डमी और एडमिट कार्ड जो है वो भी शो करने लगेगा। उसके लिए आपको करना क्या होगा, डायरेक्ट बोर्ड ऑफिस से आपको कांटेक्ट करना होगा। अब देखिए, फ़ोन पे तो आपसे होगा नहीं, फ़ोन पे कितना भी ट्राई कर लीजिएगा नो रिस्पॉन्स बिहार बोर्ड की ओर से, ठीक है। हो सकता है उठा लेते हैं, टाइम पास करते हैं, रख देते हैं, लेकिन कोई भी आपको वहाँ पे सोल्यूशन नहीं मिलेगा। अब बिहार बोर्ड में आपको कांटेक्ट कैसे करना है ये जान लीजिए। तो गाइज, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं dummy admit card no record found क्यों आता है, साथ में जिनका डमी एडमिट कार्ड आया था अगर उसमें कुछ गलती हो गया था और उन्होंने अपना वो गलती सही नहीं किया और डेट ख़त्म हो गया, तो उन कंडीशन में क्या होगा उनके साथ। सबसे पहले हम बात करेंगे कि dummy admit card no record found आने का रीज़न क्या होता है, और दूसरा टॉपिक जो है वो ये है कि डमी एडमिट कार्ड आया आपका, बट उसमें कुछ गलती था जिसको आपने टाइम रहते करेक्शन नहीं करवाया, अब टाइम आउट है, तो अब आप क्या करोगे। तो देखिए, सबसे पहले इसका आपको मैं रीज़न बताता हूँ कि dummy admit card no record found क्यों आता है। उसके बाद मैं इसका सोल्यूशन भी आपको बताऊंगा कि iska solution kya hai, आपको करना क्या होगा इसके लिए। तो देखिए, dummy admit card no record found आने का कोई एक प्रॉपर रीज़न नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पे कोई भी एक रीज़न नहीं बता सकता आप लोगों को। यहाँ पे रीज़न बहुत सारे हो सकते हैं। जैसे कि एज ए एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, हो सकता है कि स्टूडेंट ने जो अपना फॉर्म फिलअप किया होगा उसमें कुछ गलती की होगी। हो सकता है कि स्कूल कॉलेज की ओर से कोई डॉक्यूमेंट उनका अपलोड ना किया हो, जिसके वजह से जो है डाटा मिसमैच हो रहा है। हो सकता है कि जो फॉर्म आप लोगों को फिलअप करना था आपने उसके जगह पर किसी और फैकल्टी का स्ट्रीम का फॉर्म फिलअप कर दिया। तो ये सब चीज़ होता है मिसमैच डाटा की वजह से। मतलब कि ये कि जब बिहार बोर्ड के ऑफिशियल साइट पर बच्चों का डिटेल्स अपलोड होता है तो वहाँ पे दोनों चीज़ देखा जाता है कि पहला स्कूल की तरफ से क्या आया, दूसरा आपने जो ऑनलाइन करवाया था रजिस्ट्रेशन के टाइम पे उसमें, और जो स्कूल में आपने फिलअप करके दिया है उसमें, दोनों में अगर सब चीज़ सेम है तो आपका कोई भी दिक्कत नहीं होने वाला है। अदरवाइज अगर उसमें कुछ मिस्टेक हो रहा है, मान लीजिए कि आपका स्ट्रीम था साइंस और आपने जो फॉर्म भरा वो कॉमर्स का भर दिया, तो यहाँ पे जाहिर सी बात है डाटा मिसमैच है। जहाँ डाटा मिसमैच होगा आपका नो रिकॉर्ड फाउंड आ जाएगा, ठीक है। अब इसमें गलती किसके है ये भी हम बता देते हैं। देखिए, गलती यहाँ पे जैसे कि मैंने बोला किसी एक को हम टारगेट नहीं कर सकते हैं। अगर स्टूडेंट ने सही सही सब चीज़ किया था तो जाहिर सी बात है स्कूल कॉलेज की गलती है, बिहार बोर्ड की गलती नहीं होती है, क्योंकि बिहार बोर्ड को जो भी आप दीजिएगा वही वो अपने सर्वर पे डालेगा और जैसे कि आप सभी को पता है AI tools आ गए हैं आजकल, तो जितने भी काम होते हैं सभी ऑटोमेटिक होते हैं। तो वो जहां डाटा देखेगा मिसमैच है तो उसको नो रिकॉर्ड फाउंड या रिजेक्ट कर देगा उसको, तो आपके सर्च करने पे नो रिकॉर्ड फाउंड आएगा। अब हम बात करते हैं यहाँ पे iska solution kya hai, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है solution kya hai जिनका नो रिकॉर्ड फाउंड आता है। देखिए नो रिकॉर्ड फाउंड आया मतलब कि आपका खेल ख़त्म है। मान लीजिए कि खेल ख़त्म है, हो सकता है, मुझे पता है कि आपके स्कूल कॉलेज में आपके टीचर बोलते होंगे या प्रिंसिपल बोलते होंगे कि आ जाएगा, सर्वर का प्रॉब्लम है, ओरिजिनल में आ जाएगा, तुम्हारा डमी नहीं आया तो ओरिजिनल आ जाएगा, ऐसे कह के टहलाया जाता है बच्चों को, ठीक है। लेकिन ये गलत है, ये गलत है स्कूल कॉलेज वाले की ओर से, क्योंकि स्कूल कॉलेज वाले के ऊपर भी प्रेशर है, या तो वो सही बात बता दे कि आखिर में रीज़न क्या है नो रिकॉर्ड फाउंड आने का, या फिर उसको सही सही बता दे कि तुम्हारा नहीं हो पाया है, फिर से करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो है गलती 100% जो है कॉलेज और स्कूल की तरफ से है। अब देखिए यहाँ पे आपको क्या स्टेप लेना है। अगर आप ये स्टेप लेते हो तो 110% जिसका नो रिकॉर्ड फाउंड आ रहा है admit card, dummy admit card, उसका रिकॉर्ड फाउंड हो जाएगा। साथ में उनको डमी और एडमिट कार्ड जो है वो भी शो करने लगेगा। उसके लिए आपको करना क्या होगा, डायरेक्ट बोर्ड ऑफिस से आपको कांटेक्ट करना होगा। अब देखिए फ़ोन पे तो आपसे होगा नहीं, फ़ोन पे कितना भी ट्राई कर लीजिएगा नो रिस्पॉन्स बिहार बोर्ड की ओर से, ठीक है। हो सकता है उठा लेते हैं, टाइम पास करते हैं, रख देते हैं, लेकिन कोई भी आपको वहाँ पे सोल्यूशन नहीं मिलेगा। अब बिहार बोर्ड में आपको कांटेक्ट कैसे करना है ये जान लीजिए। देखिए बिहार बोर्ड में कांटेक्ट करने का मैं आपको दो रास्ता बताता हूँ। सबसे पहले या तो आपके पहचान के कोई भी ऐसे पर्सन है या फैमिली में कोई रिलेटिव है जो कि बिहार बोर्ड में उनका कांटेक्ट है किसी के ज़रिए, ठीक है, तो उनके थ्रू आप Bihar board main board office में जाइए और वहाँ पे जो है आप अपना हेल्प सेंटर होता है उसका, साइबर कैफ़े होता है वहीं पे, वहाँ पे जा कर के आप अपना चेक कीजिए, ठीक है, डॉक्यूमेंट्स कि क्या कहीं पे कुछ मिस्टेक हुआ है। अगर हुआ है तो उसको सही कर लीजिए, आपका जो है डाटा मैच कर जाएगा, ठीक है। दूसरा ऑप्शन ये है कि अगर आप नहीं जा पाते या फिर आपके रिलेशन में कोई नहीं है तो इसके रिगार्डिंग आप मुझे WhatsApp या फिर Instagram पे कांटेक्ट कर सकते हैं कि dummy admit card no record found आया है, अब हम क्या करें। तो I hope जहाँ तक मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ मैं कर दूंगा और नो रिकॉर्ड फाउंड वाला प्रॉब्लम साइड हो जाएगा। और ये ध्यान से निकाल दीजिए कि नो रिकॉर्ड फाउंड आया है तो आपका जो है ओरिजिनल एडमिट कार्ड आ जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपका अगर नो रिकॉर्ड फाउंड आया है तो आपका जो है डमी एडमिट कार्ड वो ओरिजिनल में आपका आ ही नहीं सकता है, क्योंकि जब तक डमी नहीं आएगा तब तक ओरिजिनल नहीं आएगा, ठीक है।